हेलो एवरीवन बेलकम बैक आपर चैनल एसार स्टेडी स्टेडी स्ट्रूसल आज की इस वीडियो में हम वेन यू आर ओल्ड रिटन वाई वेलियम बटलर येट्स के सोट कोस्टल अस्वर के बारे में जातेगे जो की बिल्कुल सिंपल लेंग्विज में होगे आई ये लवर यानि की पोईट किस प्रकार अतीत की यादों में जाकर अपनी प्रेमिका को याद करता है नोस्टाल्जिकली क्या होता है अतीत की यादे और उनमें जाकर अतीत की यादों में खोकर अपनी प्रेमिका को किस प्रकार याद करता है ये इस इसके बारे में हमें बताना है the poet recalls the day when his beloved was young and beautiful poet उस दिन को याद करता है जब उसकी प्रेमिका बहुत थी young और beautiful थी she was full of grace उसमें बहुत सारा अकर्सन था many people loved her beauty अनेक लोग उसकी beauty को पसंद करते थे what the point was the only person who loved her pious soul लेकिल जो point है वो ही एकला इसा विक्ति था जो उसकी pious soul को लव करता था उसकी पवित्र आतमा को यहाँ पर आप pious soul भी लिख सकते हैं या फिर supernatural भी लिख सकते हैं जो आपको साल लगे वो ही लिख सकते हैं हमने दोनों ही लिख दिये हैं second question है हमारा how does the point use personification in the poem या फिर question यहां के वाला आजे who is referred to as hiding his face in the crowd of star इन दोनों में से कोई भी question आ जाए इस का नस्वर same लिखना है आपको the point has personified love in the poem point ने personified क्या है love को इस poem में here the love is the point himself और यह जो love है यह point का खुद का love है he says that if she does not accept his love his love will fly away from her and hide himself among a crowd of stars यान की क्या क्या गया है कि poet कहता है कि यदि वह उसके प्यार को accept नहीं करेगी his love will fly away उसका जो love है दूर भाग जाएगा उस से यानि कि अगर वह कवी के प्यार को accept नहीं करती तो कवी का प्यार है वो उसकी प्रेमिका से दूर भाग जाएगा and hide himself among a crowd of stars और अपने आपको तारों के जुंड में छिपा लेगा यह इन दोनों कोस्चनों का सेम अंस्वर रहेगा थर्ड कोस्चन है how does the poet call the soul of his lover a pilgrim यानि कि poet जो उसकी lover की soul है उसको pilgrim क्यों कहता है क्यों कहता है पहले तो हमें यह जान लेना चाहिए कि pilgrim आकिर होता क्या है pilgrim किसको कहते है तिर्थ यातरी को pilgrim कहते है और उसकी soul को pilgrim क्यों कहा है कवी यह हमें बताना है the poet says that his beloved is a beautiful poet कहता है कि उसकी beloved beautiful है at the same time see has a pious soul और साथ ही साथ उसकी soul जो है वो पायस है उसकी आत्मा पवित्तर है like a pilgrim एक pilgrim की तरह तिर्थ यातरी की तरह विच्दा poet loves जिसे poet loves करता है यही पिछे वाली कोशनों वाली बात हो गई कि poet उसकी पवित्तर आत्मा से प्यार करता है ना कि उसकी बोड़ी से जबकि जो अन्य लवर्स है वो उसकी बोड़ी से प्यार करते हैं लेकिन यहाँ पे poet सिरफ उसकी पायस soul से लव करता है और जो प्रेमिका है उसकी soul को उसने pilgrim कहा है इसलिए poets उसकी soul को एक pilgrim कहता है एक त्रित यात्री की तरह next question है हमारा question 4 what will happen the lady when she turns old यानि कि उस lady के साथ क्या होगा जब बोड़ी हो जाएगी या कौन सी lady है कवी की प्रेमिका ही है सभी में या तो फिर कवी की बात होगी या फिर कवी की प्रेमिका की बात होगी इस पूरी point में क्या है कि जो कवी है वो उस lady से प्यार करता है अपनी प्रेमिका से और उसकी प्वित्र soul को वह प्यार करता है और जैसे ही बुड़ी हो जाएगी और जब उसकी सारी रिक सुन्दरता नश्ट हो जाएगी तो सारे जो lovers है उसके वो भाग जाएगी उससे दूर और तब वह जो lady है कवी की प्रेमिका बहयाद करेगी कि कवी ही सच्चा प्रेमिक था जो उसकी प्रवित्र आतमा से प्यार करता था यह पूरी पोईम इसी के उपर डिपेंड है और यही थीम इसमें पूरी पोईम में दिखाई गई है तो इसमें पुच्चा है कि what will happen the lady when she turns old जब बहया लेड़ी बुड़ी हो जाएगी तो उसके साथ क्या होगा और यहाँ पर जो लेड़ी है वो कौन है पोईट की प्रेमिका पोईट की लवर भेंदा लेड़ी turns old she will love her sorry she will lose her physical beauty जब बहया बुड़ी हो जाएगी she will lose her physical beauty बहया अपनी सारिरिक beauty को खो देगी all her lovers will go away from her life उसके सभी lovers उसकी life से दूर चले जाएगे दूर भाग जाएगे then she will realize the poet's true love for her तब वह है पोईट के सचे लव को उसके लिए महसूस करेगी यह हमारा fourth question था next fifth question है what does the poet ask the lady to do when she turns old यानि कि poet क्या कहता है lady से क्या करने के लिए कहता है जब बुड़ी हो जाएगी the poet asks his beloved that she should read his book of poems when she is old poet कहता है अपनी beloved से कि उसे उसकी books उसकी जो points वाली book है उसको पढ़ना चाहिए जब बुड़ी हो जाएगी यानि कि कवी की book को कवी की प्रेमिका को पढ़ना चाहिए जब बुड़ी हो जाएगी then she will realize the poets true love for her तब वह है महसूस करेगी poets के सच्चे लव को उसके अपने लिए यह एक line हमने same ही लिख दिया है ताकि आपको ज़्यादा problem ना हो अलग अलग line को याद करने के लिए लग को हमने उपर निच्चे की line ने add करके आपके लिए answer असान बना दिया है next question है जो की last है explain the rhyme scene used in the poem हमें rhyme scene को बताना है जो इस poem में used हुई है the poem has three stanza's poem के three stanza है each stanza has four line और हर stanza के four lines है the rhyme scene used in the poem is av, va, c, d, d, c, e, f, e, f, e यानि कि जो पहली और चोथी पंक्ती है उसके जो last के word है वो same होंगे और जो दूसरी और तीसरी पंक्ती है उसके एकसर same होंगे जैसे कि अगर पहली पंक्ती में आया है गरेश तो गरेश से उल्टा ही जोत्त है उससे मिलता जूलता word ही fourth line में होगा और जो second line है और third line है दोनों के last के word में same लगबग last में pronounce होगा तो यह सब कुछ हमारे इस poem में six question थे I hope आपको यह video और share पसंद आई होगी very easy language में हमने करके वीडियो को बनाई हैं आपके लिए बस आप एक काम कर दीजेगा वीडियो को like कर दीजेगा और पहली बार चैनल पर आये हैं तो चैनल को भी subscribe कर दीजेगा और अपने friends के साथ वीडियो को share कर दीजेगा thank you bye bye फिर मिलेंगे ऐसी एक और वीडियो के साथ बने रहे है सार study solution के साथ बाई बाई